नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल लीगल helpline में। और आज हम बहुत ही ज़रूरी टॉपिक पे बात कर रहे हैं जो कि हमारे आम जनता के लिए, भारत की आम जनता के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। वह है बिना फीस के वकील कर सकते हैं आप लोग और मुफ्त में कानूनी सहायता आपको किस तरह से मिल सकती है। दोस्तों, कानूनी प्रक्रिया एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें हो सकता है आपके ज़्यादा पैसे लग जाएं, समय लग जाए। जो लोग चाहते हैं कि कानूनी सहायता उन्हें मुफ्त में मिल जाए और उनकी इतनी ऐसी परिस्थिति नहीं है कि वह कानूनी कार्रवाई किसी पर करवा सकें या केस लड़ सकें, तो ऐसे लोगों के लिए मुफ्त कानूनी सहायता उनको कैसे मिलेगी, कैसे वो मुफ्त में वकील भी हायर कर सकते हैं सरकार के द्वारा, और किन लोगों को ये सुविधा मिलेगी और इसका क्या प्रोविज़न है, पूरी तरह से इस वीडियो में बताया जाएगा। वीडियो को लास्ट तक देखना ना भूलें। उससे पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि समय-समय पर कानूनी जानकारी आपको मिल सके। दोस्तों, सबसे पहले हमें जानना होगा कि राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण क्या है। विधि सेवा प्राधिकरण अधिनियम 1987 के तहत राष्ट्रीय विधि सेवा प्राधिकरण का गठन किया गया, जिसके अंतर्गत समाज के गरीब व कमजोर वर्गों को बिना किसी शुल्क, मतलब कि निःशुल्क कानूनी सेवाएं प्रदान करना है और उनके विवादों का सौहार्दपूर्ण निपटारे के लिए लोक अदालतों का आयोजन करना है। दोस्तों, हमारे देश में राष्ट्रीय स्तर पर नेशनल लीगल सर्विस अथॉरिटी काम करती है, स्टेट लेवल पर स्टेट लीगल सर्विस अथॉरिटी काम करती है, जबकि डिस्ट्रिक्ट लेवल पर डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विस अथॉरिटी काम करती है। अगर हम बात करें तालुका विधि सेवा समिति की, तो तालुका या मंडल में से हर एक के लिए या तालुका या मंडल के लिए तालुक विधिक सेवा समितियों का भी गठन किया जाता है, ताकि तालुका में विधिक सेवाओं की गतिविधियों की व्यवस्था की जा सके और लोक अदालतों का आयोजन किया जा सके। हर एक तालुक विधिक सेवा समिति का संचालन एक वरिष्ठ सिविल जज करते हैं, जो कि इस समिति के पदेन अध्यक्ष होते हैं और जो समिति के अधिकार क्षेत्र में कार्यरत होते हैं। अगर बात की जाए जिला विधिक सेवा प्राधिकरण कि ये है क्या, हर जिले में विधिक सेवा प्राधिकरण के कार्यक्रमों को जिले में लागू करने के लिए जिला विधिक सेवा प्राधिकरण का गठन किया गया है। जिला विधिक सेवा प्राधिकरण हर एक जिले के जिला न्यायालय के परिसर में स्थित है और इसकी अध्यक्षता से संबंधित कार्य जिले के जिला न्यायाधीश के द्वारा किया जाता है। बात आती है कि निःशुल्क विधिक सेवा पाने के पात्र कौन हैं। महिलाएं एवं बच्चे, औद्योगिक श्रमिक, हिरासत में रखे गए लोग, मानसिक रूप से बीमार या विकलांग व्यक्ति, अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति के सदस्य। संविधान के अनुच्छेद 23 के तहत मानव तस्करी में लागू बच्चे, महिलाएं, भिखारी, उनको मुफ्त कानूनी सहायता सरकार की ओर से दी जाती है।
बात आती है कि बिना फीस के वकील हम कैसे कर सकते हैं, मुफ्त में कानूनी सहायता कैसे मिलेगी, तो उसमें कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे जो बहुत ही ज़रूरी है। सबसे पहला डॉक्यूमेंट जो माना जाता है वो है इनकम एफिडेविट। तो आपको 9000 या 12000 से अगर आपकी सालाना आय कम है तो आप ये कानूनी सहायता प्राप्त कर सकते हैं, वो आपको देना होगा। दूसरा है आधार कार्ड या रिलेटिव डॉक्यूमेंट्स जो भी आपसे मांगे जाएं। नेक्स्ट है एक एप्लीकेशन उसके बाद आपको दिया जाएगा और उसमें आपको फुलफिल करना है कि किसका केस, किस तरह का केस आप कवर कर रहे हैं, कितनी आपकी आय है, ये सब उसमें। अगर लीगल सर्विस अथॉरिटी को लगता है कि आपको ये सर्विस दी जानी चाहिए, आप ऐसा, अ, परेशान हैं बहुत ज़्यादा और आपके पास पैसे नहीं, ऐसा कुछ उनको लगता है, तो ये सर्विस आपको ज़रूर प्रोवाइड की जाएगी। ये भी जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि ये सुविधा आपको कब नहीं मिलेगी, क्योंकि कई लोग ऐसे होते हैं झूठा एफिडेविट लगा देते हैं और कहते हैं कि हमारी तनख्वाह इतनी है, बाद में पता चलता है क्वेरी के अकॉर्डिंग कि वो सब झूठ बोला गया है, तो आपको ये सर्विस रिजेक्ट कर दी जाएगी। जब आप उस पैरामीटर को फुलफिल नहीं करते हैं जो पैरामीटर इसके अंतर्गत बताया गया है, तब भी आपको सर्विस नहीं प्रोवाइड की जाएगी। मैं फिर से कह रही हूँ, अगर आप झूठा कुछ भी मेंशन करते हैं और बाद में पता चलता है तो आपकी ये सर्विस रिजेक्ट हो सकती है। दोस्तों, आपको पूरी तरह से पता चल चुका होगा कि किस तरह से आपको फ्री लीगल एड मिल सकती है, फ्री में वकील और सहायता भी मिल सकती है। अगर आप किसी परेशानी को लेकर हमसे बात करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पे आप अपॉइंटमेंट ले सकते हैं ताकि आपको पूरी तरह से सही तरह से जानकारी हम दे सकें। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका समय हमारे लिए बहुत कीमती है, इसी तरह से हमारा सहयोग दीजिए। Thanks for watching.